Hello friends, welcome to the audio lecture series of competition community. मैं हूं निखत परवीन खान और आज का ये ऑडियो लेक्चर संविधान या कॉन्स्टिट्यूशन के सब्जेक्ट का पहला ऑडियो लेक्चर है, जिसमें हम competition Community की जो संविधान की बुक है उसका पहला चैप्टर परिचय या इंट्रोडक्शन को डील करेंगे, उसके सार को समझने की कोशिश करेंगे। वैसे तो ये चैप्टर हमारे किताब यानी competition Community की संविधान की किताब के सिर्फ पहले दो पेज, पेज नंबर वन और टू में डील किया गया है, तो इस हिसाब से काफ़ी छोटा है, लेकिन पूरे सब्जेक्ट का आधार है। It is the bedstone of the entire subject. ये वो बुनियादी जानकारियाँ हैं जो आपको पूरे सब्जेक्ट को समझने के लिए ज़रूरी हैं, इसलिए कंसेप्चुअली इस चैप्टर को समझना बहुत ज़रूरी है। तो आइए शुरू करते हैं। सबसे पहले अगर हम एक सब्जेक्ट को पढ़ रहे हैं तो सबसे पहले ये जानना ज़रूरी है कि वो सब्जेक्ट का जो नाम है उसका मतलब क्या होता है, इसमें आप एक्चुअली पढ़ना क्या चाह रहे हैं। तो what is constitution, संविधान क्या है? तो जैसे कि आप हमारे बुक में पढ़ ही सकते होंगे, संविधान अर्थात विधानों का संकलन। यह वह विधि है जो किसी देश की राज व्यवस्था का मूल सिद्धांत विहित करती है। किसी देश का संविधान उसकी राजनीतिक व्यवस्था का वह बुनियादी सांचा ढांचा निर्धारित करता है जिसके अंतर्गत उसकी जनता शासित होती है। यदि इस सब्जेक्ट को इंग्लिश में भी आप देखें कॉन्स्टिट्यूशन, तो ये कॉन्स्टिट्यूट करता है, it is nothing but a collection of rules and regulations, laws and legislations necessary for the administration of any country. किसी भी देश में प्रशासन के लिए, वहाँ की राजनैतिक प्रशासनिक व्यवस्था को सुचारू रूप से चलाने के लिए जो विधि, नियम, कायदे, कानूनों की ज़रूरत पड़ती है, उसी का संकलन संविधान कहलाता है। संविधान, विधानों का संकलन। तो इस शब्द का यही अर्थ है और इस सब्जेक्ट के रिलेशन में, रेफरेंस में भी इसका यही मतलब होता है। हमारे भारत की जो पूरी प्रशासनिक व्यवस्था है वो संविधान के दायरे के अंदर ही आती है। संविधान ने जो लिखित नियम, कायदे, कानून बताए हैं, पूरा प्रशासनिक ढांचा भारत का उसी के तहत बुना गया है, उसी के तहत गढ़ा गया है। अगर आप संविधान के महत्व पर जाएं कि इम्पोर्टेंस क्या है कॉन्स्टिट्यूशन का, तो ये समाज को बुनियादी पहचान प्रदान करता है। ये राज्य के अंगों के अधिकार को मर्यादित कर उन्हें निरंकुश एवं तानाशाह होने से रोकता है। देखिए, हम सब जानते ही हैं कि भारत में विधि का शासन है और दूसरी यह बात कि भारत में संविधान सर्वोच्च है। अगर आप भारत के प्रशासनिक बुनियाद को जानते होंगे तो आप ये जानते होंगे कि रूल ऑफ लॉ और सुप्रीमेसी ऑफ कॉन्स्टिट्यूशन, ये दोनों ही चीज़ों का इम्पोर्टेंस इंडिया में कितना ज़्यादा है। मतलब भारत में किसी व्यक्ति विशेष का शासन नहीं है, विधि का शासन है।
और विधि जिस भी एक किताब में संकलित है, उस किताब का स्थान पूरे भारत में सर्वोच्च है, राष्ट्रपति से भी ऊपर है। तो अपने आप में ये दोनों अवधारणाएं जो हैं वो संविधान के इम्पोर्टेंस को बताती हैं कि भारत में किसी एक पद या व्यक्ति का शासन नहीं, विधि का शासन है। और संविधान क्या है? उसी विधि, उसी विधान का एक संकलन है। और भारत में उसी संविधान की जो रैंकिंग है, जो स्थान है, वो सर्वोच्च है। तो इसका मतलब ये कि भारत में कोई भी संविधान से ऊपर नहीं है, कुछ भी संविधान से अधिक महत्वपूर्ण नहीं है। तो Constitution of India is the most important protocol, it is the most important document, it is the most important government and administrative treatise of our country. तो कॉन्स्टिट्यूशन है हमारे देश में, प्रशासन उसी के तहत चलता है और ये सबसे ज़्यादा इम्पोर्टेंस होल्ड करता है हमारे देश में। तो इस तरह से हमने ये जाना कि संविधान क्या है और संविधान का महत्व क्या है। संविधान एक दर्पण है जिसमें उस देश के भूत, वर्तमान और भविष्य की झलक मिलती है। अब अगर हम थोड़ी प्रैक्टिकल तरीके से देखें कि इंडिया का कॉन्स्टिट्यूशन जो है वो वस्तुतः किस तरह का डॉक्यूमेंट है, तो देखें भारत का संविधान एक लिखित संविधान है। इसका मतलब ये कि सभी नियम, कायदे, कानून बाकायदा एक किताब में संकलित किए गए हैं। और हम सभी जानते हैं कि भारत का संविधान जो कंप्लीट हुआ था वो 26 नवंबर सन उन्नीस सौ उनचास को हुआ और जो लागू किया गया था वो 26 जनवरी सन 1950 को लागू किया। 26th of November 1949 को constitution was adopted in India and 26 January 1950 को it was enforced in the entire country. और इस तरह से संविधान की सभी जो अनुच्छेद हैं, सभी जो प्रावधान हैं, वो भारत में अस्तित्व में आ गए। ये एक इंट्रोडक्टरी चैप्टर है, तो संविधान निर्माण से जुड़े डिटेल्स अभी हम नहीं डील करेंगे और ना ही संविधान से जुड़ी उसकी विशेषताओं को डील करेंगे, लेकिन हाँ, इसके कंटेंट पर ज़रूर आएंगे। इस चैप्टर में ये बताया गया है कि संविधान की जो किताब, जो कि एक लिखित डॉक्यूमेंट है, उसका कंटेंट क्या है। जिस तरह से आप किसी एक नॉर्मल बुक को आप खोलते हैं तो सबसे पहले आपको उसमें प्रस्तावना दिखती है, प्रीफेस दिखता है, प्राकथन दिखता है। बिल्कुल ऐसे ही जब संविधान की किताब को आप खोलेंगे तो जो पहला चैप्टर या पहला पन्ना दिखेगा आपको वो होगा संविधान का प्राकथन या प्रस्तावना, जिसे हम इंग्लिश में प्रीफेस कहते हैं या हम कहते हैं प्रियम्बल।
प्राकथन, प्रीएम्बल, प्रीफेस सब एक ही चीज़ है, प्रस्तावना एक ही चीज़ है। तो प्रस्तावना क्या होती है? वो बताती है कि पूरी जो किताब है वो किस बारे में लिखी गई है। इसलिए संविधान की भी जो प्रस्तावना है वो ये बताती है कि पूरा संविधान को लिखने का उद्देश्य क्या था, इसके अंदर क्या चीज़ें हैं। एक तरह का इंट्रोडक्शन देती है वो संविधान का कि संविधान क्यों लिखा गया, कब लिखा गया, क्या इसके उद्देश्य है और संविधान रूपी इस किताब का सार क्या है, उसका थोड़ा बहुत परिचय प्रस्तावना में हमें मिल जाता है। तो जिस तरह से किताब में एक पहले पन्ने पे आपको प्रीफेस दिखेगा, वैसे ही इसमें आपको प्रस्तावना दिखेगी। याद रहे, मैं बात कंटेंट की कर रही हूँ कि जो संविधान की किताब है उसका कंटेंट क्या है। तो पहले प्रस्तावना है, उसके बाद जब एक नॉर्मल किताब को आप आगे पलटते हैं और अगर आपकी करिकुलम की या सिलेबस की किताब है तो आप देखते होंगे कि उसमें बाकायदा कुछ टॉपिक्स या सिलेबस की एक लिस्ट दी रहती है कि भाई ये चैप्टर के अंदर ये ये चीज़ें रहेंगी, उसके अंदर ये लिस्ट रहेगी, बाकायदा टॉपिक्स का एक विस्तृत जानकारी रहती है। ये इंडेक्स नहीं होता, इंडेक्स से पहले एक लिस्ट दिखती होगी आपको। तो जिस तरह से वो सिलेबस की लिस्ट है, बिल्कुल ऐसे ही हमारे संविधान की किताब में भी अनुसूचियां होती हैं, जिसे हम कहते हैं शेड्यूल्स। अनुसूचियां या शेड्यूल्स। शेड्यूल्स एक तरह की लिस्टिंग है जो जब संविधान लागू हुआ था तो संख्या में आठ थी और वर्तमान में बारह अनुसूचियां हमारे संविधान में हैं। उसके बाद आप नॉर्मल किताब को जब पलटते होंगे तो आपको दिखेगा इंडेक्स। इंडेक्स कुछ इस तरह से होता है कि जितना भी कंटेंट किसी किताब का होता है उसे कई यूनिट्स में और कई चैप्टर्स में बांट दिया जाता है। एक यूनिट के अंतर्गत कई सारे चैप्टर्स होते हैं। बिल्कुल ऐसे ही जैसे किसी किताब में यूनिट होता है, हमारे संविधान की किताब में होते हैं भाग या पार्ट्स। और जैसे किसी किताब में यूनिट्स के अंदर चैप्टर्स होते हैं, बिल्कुल ऐसे ही हमारे किताब में होते हैं, यानी कॉन्स्टिट्यूशन के बुक में होते हैं अनुच्छेद या आर्टिकल्स। जैसे यूनिट होते हैं वैसे ही कॉन्स्टिट्यूशन में होता है पार्ट्स या भाग। जैसे चैप्टर्स होते हैं बिल्कुल वैसे हमारे कॉन्स्टिट्यूशन में होता है आर्टिकल या अनुच्छेद। जिस तरह से चैप्टर्स यूनिट्स में बटे हुए रहते हैं, डिवाइडेड रहते हैं, बिल्कुल ऐसे ही संविधान में अनुच्छेद जो हैं वो भागों में विभाजित रहते हैं। अगर हम देखें कि कितने कुल भाग और कितने कुल अनुच्छेद हैं हमारे संविधान में, तो जब हमारा संविधान लागू हुआ था सन 1950 में, तब संविधान में 22 भाग थे और तीन सौ पंचानवे अनुच्छेद थे। वो पूरे तीन सौ पंचानवे अनुच्छेद 22 भागों में बटे हुए थे। वर्तमान रूप में अगर हम देखें, वास्तविक स्वरूप उसके अभी वर्तमान में देखें तो अभी भी 22 भाग हैं, तीन सौ पंचानवे अनुच्छेद हैं। लेकिन अगर हम वास्तविक रूप से देखें कि उसकी गिनती में वो कितने हैं, तो भागों की संख्या 25 है और अनुच्छेदों की संख्या चार सौ पैंसठ।
अब ये मैंने क्या कहा इसे मैं थोड़ा सा विस्तृत तौर पर बताती हूँ। पहले तो एक सार सुन लीजिए फिर से जो अभी मैंने कहा कि जब कॉन्स्टिट्यूशन लागू हुआ था तो there were eight schedules, 22 parts and 395 articles, आठ अनुसूचियां, 22 भाग, तीन सौ पंचानवे अनुच्छेद। वर्तमान तौर पर 12 अनुसूचियां, 22 भाग और तीन सौ पंचानवे अनुच्छेद। लेकिन जो मैंने कहा कि अगर वास्तविक रूप से गिनती में देखेंगे तो 25 भाग और चार सौ पैंसठ अनुच्छेद, इसका मतलब ये कि इतने सालों में जब से संविधान लागू हुआ से लेकर अब तक के कई सारे संशोधन किए गए हमारे संविधान में, कई भाग और अनुच्छेदों को जोड़ा, घटाया, हटाया, मिटाया या बदला गया। तो कॉन्स्टिट्यूशनल अमेंडमेंट्स के वजह से कुछ पार्ट्स और कुछ आर्टिकल्स ऐड किए गए। तो अगर आप गिनेंगे इन्हें, काउंटिंग करेंगे तो 395 से बढ़कर करीब साढ़े चार सौ आर्टिकल्स या अनुच्छेद हमारे कॉन्स्टिट्यूशन में आपको मिलेंगे। वैसे ही भाग में ऐसा है कि part four A, part fourteen A, part nine A, part nine B, ये सारे पार्ट जोड़े गए और पार्ट सेवन को डिलीट किया गया, तो संख्या में भी 25 हैं। लेकिन कोई भी पार्ट, गौर से सुने क्या कह रही हूँ, कोई भी भाग या पार्ट और ना ही कोई भी अनुच्छेद या आर्टिकल नए नंबर के साथ जोड़ा गया। अगर आज साढ़े चार सौ आर्टिकल्स हैं तो कोई ऐसा आर्टिकल नहीं है जिसकी नंबरिंग है 396, 397 या 400। ना ही कोई ऐसा पार्ट है जिसकी नंबरिंग है 23, 24, 25। जितने भाग और अनुच्छेदों को जोड़ा गया वो सभी प्री एग्जिस्टिंग नंबर के अंदर ही, जैसे 4 के अंदर फोर ए, नाइन के अंदर nine A, three ninety one, three ninety two, nineteen one, nineteen two, मतलब पहले की नंबरिंग के अंदर ही। तो अगर आप काउंटिंग करोगे तो ज़्यादा मिलेगा, पर नंबरिंग देखोगे तो आज भी 22 भाग हैं और आज भी तीन सौ पंचानवे अनुच्छेद हैं। तो जो बुक में दिया गया है कि बुनियादी तौर पर 12, 22 और तीन सौ पंचानवे और वास्तविक रूप से 12, 25 और चार सौ पैंसठ, इसका मतलब ये होता है। आई बात समझ में? आई होप आप ये समझ पा रहे हैं। तो अभी जो मैंने आपको बताया वो बिल्कुल एक इंट्रोडक्शन था कि कॉन्स्टिट्यूशन में क्या चीज़ें हैं, इसका मतलब क्या होता है, इसका इंपॉर्टेंस क्या होता है, हमारा संविधान कब लागू हुआ और इसका कंटेंट क्या है। हमारी competition community की जो कॉन्स्टिट्यूशन की बुक है उसकी इंट्रोडक्टरी चैप्टर में आपको यही डिटेल्स डील की गई हैं। आई होप आपको इस चैप्टर का सार समझ में आया होगा। इससे जुड़े और भी जितने बाकी के एलिमेंट्स हैं वो आगे के चैप्टर्स में हम डील करेंगे। फिलहाल इस चैप्टर में इतना ही। Thank you so much.